एक उसने की जैसे चलाता हूँ वैसे नहीं चलता जैसे चलाता हूँ वैसे नहीं चलता कैसे बताऊं से यार ऐसे नहीं चलता जैसे चलाता हूँ वैसे नहीं चलता कैसे बताऊं यार ऐसे नहीं चलता खुद को मेरा साया बताता है खुद को मेरा साया बताता है फिर क्यों तू मेरे जैसे नहीं चलता और तेरे इश्क में हूँ बेबस इतना मैं तेरे इश्क में हूँ बेबस इतना मैं जवान बेटे पर बाप का हाँ जैसे नहीं चलता और दर्द दिमाग वार ये शायद जंग है मिरी जां महबबत में तो ऐसे नहीं चलता और बस यही बाते हैं इस पूरी गजल में कानहा कभी ऐसे नहीं चलता कभी वैसे नहीं चलता तलिसमे यार ये पहलो निकाल लेता है तलिसमे यार ये पहलो निकाल लेता है के पत्थरों से भी खुश्बू निकाल लेता है है बेलिहास कुछ ऐसा के आँख लगते ही वो सर के नीचे से बाजू निकाल लेता है है बेलिहास कुछ ऐसा के आँख लगते ही वो सर के नीचे से बाजू निकाल लेता है कुछ पुरानी गजल एक मतला चन्द शेर की अपनी हकीकत में किये कहानी करनी पड़ी उसके जैसी मुझे अपनी जुबानी करनी पड़ी अपनी हकीकत में किये कहानी करनी पड़ी उसके जैसी मुझे अपनी जुबानी करनी पड़ी कर तो सकता था बाते इधर उधर की बहुत मगर कुछ लोगों में बाते मुझे खांदानी करनी पड़ी और अपनी आँखों से देखा था मनजर वे उफाई का अपनी आँखों से देखा था मनजर वे उफाई का गेर से सुना तो फिजूल हैरानी करनी पड़ी और मेरे जहन से निकला ही नहीं वो शक्स नए महबूब से भी बाते पुरानी करनी पड़ी मेरे जहन से निकला ही नहीं वो शक्स नए महबूब से भी बाते पुरानी करनी पड़ी और उससे पहले महबत रूँ तलक की मैंने पिर हरकते मुझे अपनी जिस्मानी करनी पड़ी पिर हरकते मुझे अपनी जिस्मानी करनी पड़ी और ताश की गड़ी हाथ में ले काना को जोकर समझती रही ताश की गड़ी हाथ में ले काना को जोकर समझती रही फिर पत्ते बदल मुझे बेमानी करनी पड़ी शुक्रिया भई